हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि OSK यानी On Screen Keyboard को कैसे ओपन करते हैं और कैसे यूज करते हैं। ठीक है, मैं आपको तीन तरीका बताऊंगा ओपन करने का। ठीक है, तो पहला तरीका है आपको स्टार्ट बटन पे क्लिक करना है, ऑल प्रोग्राम पे क्लिक करना है और उसके बाद एसेसरीज पे क्लिक करना है, उसके बाद ईज ऑफ एक्सेस पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको On Screen Keyboard मिल जाएगा, इस पे क्लिक कर देना है। ठीक है, दूसरा जो तरीका है वो है विंडो की के साथ आर प्रेस करना है और यहाँ पे आपको टाइप कर देना है OSK और टाइप करने के बाद ओके कर देंगे तो यहाँ पे On Screen Keyboard ओपन हो जाएगा। ठीक है, तीसरा जो तरीका है वो है विंडो की के साथ you press करेंगे, यहाँ पे आपको स्टार्ट On Screen Keyboard पे क्लिक कर देना है। ठीक है, तो स्क्रीन कीबोर्ड यहाँ पे ओपन हो जाएगा। दोस्तों इधर राइट साइड में जो नंबर दिखता है वो नंबर इधर नहीं दिख रहा है, तो उसके लिए क्या करेंगे, आप ऑप्शन पे क्लिक कीजिए और उसके बाद टर्न ऑन न्यूमेरिक कीपैड पे क्लिक कर देना है। ठीक है, इसको चेक करके ओके कर देंगे। अब आप देख सकते हैं इधर नंबर्स भी आ गए। ठीक है, यहाँ पे प्लस माइनस मल्टीपल और डिवीजन भी आ गया। ठीक है, एक और चीज़ मैं बताना चाहूँगा, जैसे कि यहाँ पे फंक्शन की आपको नहीं दिख रहा होगा, F one, F two, F three ये सब। ठीक है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हैं एफ एन लिखा हुआ है फंक्शन। ठीक है, इस पर क्लिक कर देंगे। अब आप फंक्शन की का यूज भी कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमें विंडो की के साथ ई दबाना हो तो क्या करेंगे, तो माउस से जो है विंडो की पे क्लिक करेंगे और ई पे क्लिक कर देंगे। देखिए यहाँ पे computer ओपन हो गया। ठीक है, तो आप जिस तरीके से यूज करना चाहें उस तरीके से इसका यूज कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट करें आपको वीडियो कैसा लगा, शेयर कर दें अपने दोस्तों के पास, और अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि कोई भी वीडियो आपसे मिस न हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।